तो friends 3D hologram को बनाने के लिए हम लोग लगड़ी के यूज़ करने वाई आप सब देख सकते हो हमने supply का छोटा छोटा पीस काट लिया है और जो पीस है उसकी जो चोड़ाई है वो करीबन 3 cm है और जो लंबाई है वो 16-17 cm है वैसे friends इसके मेजरमेंट के कोई जनजट नहीं है भाई बस आप लोग concept देखो बाकी आप लोग खुद बना लोगे मैं जानता है तो फिलाल अभी हमें friends इसको इस तरी किसे चिपकाना है तो चिपकाने के लिए हम लोग फैविकोल का यूज़ करेंगे अब लोग देख सकते हैं यह जो फैसे उपर फिर एक लाइन खीच देंगे और आप लोग देख सकते हो ये एकदम 45 डिगरी का निसान बन गया है और सेम दूसरे साइड भी इसी तरीके से करेंगे और ये दूसरा वला जो लकडी का पीस है उसके उपर भी इसी तरीके से करेंगे और ये लिज़े हमने 45 डिगरी का निसान बना दिया है दोनों लगड़ी के पीस में और आप friends हम लोग इसको अराम अराम से काट के निकाल लेंगे एकदम भाई पुरा एकदम 45 डिगरी पर ही होना चाहिए क्योंकि अगर थोड़ा सा भी गरबर होगा तो जो हम बनाना चाहते हैं वह थोड़ा टिगढ़ा मेड़ा बनेका तो यह लिज़े friends हमने इसको काट के निकाल लिया है और देखने में कापी अच्छा लग रुआ है और एकदम भाई बराबर कटा हुआ है आप लोग देख सकते हो एकदम पुरा 90 डिगर का फ्रेम भी बन जा रहा है तो चलिए अभी हम लोग इसके ऊपर सीसा लगाने वाले हैं तो आप लोग देख सकते हो हमने ये सीसा ले लिया है और इस सीसे को हमने कहां से निकल आए बीच ओ बीच हमें फिक्स करना है तो सबसे पहले हम लोग सीसा को रखेंगे और दोनों तरफ इसका निसान बना लेंगे कि भाई बीच में किपने एरियों में हमें इसको काटके हटाना है ताकि हम लोग सीसे को उसके अंदर फिक्स कर सकें और सेम फ्रेंट दूसरे वाले लगडी के पीस्त में भी भी लोग करेंगे एकड़म बीच ओ बीच है और आप लोग देख सकते हो भाई हमने जो निसान है वो बना लिया है और इसके ऑबात हम लोग यह जो निसान है उसके बीच मेंसे लकड़ी को काटके घटाने वाले हैं तो उसके लिए अलगी जुग आप लोग देख सकते हो और इन दोनों जगाड का वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा तो आप लोग देख सकते हो तो चलिए अब धीरे धीरे लखड़ी के बीच में से जो हिस्सा है उसको काट के हाटाते हैं और भाई एकदम अराम अराम से काटेंगे थोड़ा भ गढ़ा बनाना है और आप लोग देख सकते हो हमने अपने एक लकड़ी के अंदर गढ़ा बना दिया है और यह जो सीशा है उसके अंदर बहुत ही अच्छे से फिक्स हो जा रहा है आप लोग देख सकते हो एकदम मस्त फिक्स हो जा रहा है आप फ्रेंट सेम दूसरे वाले लकड़ी के अंदर भी गड़ा हम लोग बनाते हैं यह देखिए इन दोनों लकड़ी की जिन्दगी गड़ा युक्त हो चुकी है और आप लोग देख सकते हैं बीच में एक दब मस्त लंबा सा लाइन बन गया है और एक दम बराबर हुआ है और इन दोने भाई हमारा जो सीश को उसके उपर रखे चिपका देंगे वैसे मैं आपको बता दू भाई फैबिकोल से सीशा चिपकता नहीं है उसके लिए कुछ दूसरा आता है लेकिन वह अभी है नहीं तो भाई हमें इसी से काम चलाना पड़ेगा बस हमें थोड़ा सा अड़काना है उसके बाद हम लोग इसका जो नीचे वाला बेस है उसके उपर इसको चिपका देंगे तो यह लिए जो फ्रेंट्स हमने अपना बेस ले लिया है और यह जो बेस है वो मोटे पलाई का है मोटा और भारी पलाई है और इसके जब पर हलका पतला कुछ भी लगाते हो तो वो पलट सकता है यह सीश को हमें 45 डिग्री पर ही रखना था तो इसलिए हमने भाई पहले इसे लकड़ी को 45 डिग्री पर काटा था ताकि यह जो सीशा है वो 45 डिग्री पर सेट हो जाए और आप लोग देख सकतो यह 45 डिग्री पर सेट हो चुका है इसके बाद फ्रेंड्स यह जो पलाई है वो और अभी एकदम बुरा परफेक्ट एकदम पूरे अच्छे तरीके से सुख चुगा है और इसके बाद friends हम लोग फिर से कुछ पलाई के पीस ले लेंगे छोटे छोटे और यह जो पीस है friends हम लोग इसको इस तरीके से चिपका देंगे तो यह बहुत ज़दा मजबूत हो जाएगा तो चलिए अब इसको सुखने के लिए छोड़ देते हैं तो यह लेजे friends यह पूरे तरीके से सुख चुका है और देखने में भाई काफी अच्छा लग रहा है और भाई यह पूरे एकदम मैंने 8-9 घंटे तक छोड़ दिया थे सुखने के लिए बहुत मजबूत हो गया है और साथ ही साथ यह भी सुख चुका है और एक बार इसका लुक देखो यार कता ही ला जवाब लग रहा है इसको फ्रेंट्स इसी तरीके से हम लोग छोड़ सकते हैं इसके उपर हम लोग कुछ लिख के छोड़ सकते हैं देखने में काफी अच्छा लगेगा लेकिन भाई अभी हमें 3D होलोगरम बनाना है ठीक है अभी उसकी खुबसूरती से देखके परभावित नहीं होना है तो अब फ्रेंट्स यह जो पलाई है उसको हमें सीसे को उपर भाई पूरे 45 डिगरी पे चिपकाना है और इसलिए भाई हमने पहले से 45 डिगरी का काटके रखका हुआ है तो भाई हमें ज्यादा कुछ जंजट नहीं है करने का तो सबसे पहले हम लोग फैर्वी को लगाते हैं और इसको उपर रखके चिपका देते हैं और इसको उपर कुछ भारी चीज रख देते हैं ताकि भाई पकड़े नहीं रहना पड़ेगा नहीं तो भाई ये सीसे को जो चिपकाने के लिए खुब देर तक भाई पकड़ते हमारा हालत खराब गया था यकीन नहीं मानोगे काफी टाइमस हमने इस सीसे को पकड़के सुखाया है लेकिन इसको ऐसे ही सुखा देंगे तो आप देख सकते हो ये सुख चुका है और एकदम भाई इसका लुक देखो डिज़ाइग देखो एकदम पुरा जयड लग़ रहा है सायड से देखने में पुरा जयड लग रहा है और एक बार बाइक बताना कैसा लग रहे है pię多ँ यूनिक डिजेड बो फ्रेंटी ये पूरी तरीके से बन के त्यार हो चुका है, अब हमें इसमें कुछ भी करना नहीं है, तो अभी आप लोग सोच लोगे कि इसमें कुछ हम करेंगे, करेंगे, तो भाई पूरी तरीके से बन के त्यार हो गया है, बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान है, आप लोग ही बनाओ, मज जाएगा और आप लोग देख सकते हो हमने यूटूब पे ब्लेक बेग्राउंड का वीडियो ले लिया है वो भी 3D होलोग्राम अला और मतलब मैं आपको बता रहा हूं ब्लेक बेग्राउंड क्यों क्यों क्योंकि भाई ब्लेक बेग्राउंड के वज़ा से 3D में दिखेगा अगर वाइट बेग्राउंड चाहे कोई भी कलरफुल बेग्राउंड ले लोके तो उसमें भाई वो 3D में नहीं दिखेगा वो मजा नहीं आएगा उतना तो अभी आप लोग देखो 3D का मजा लो अभी मैं थोड़ा अंधेरा करता हूं ताकि भाई दिखे कि मैं क्या लगता है केमरे में भाई यह उतना अच्छा नहीं दिख पा रहा है लेकिन सामने से जब देखो के अपने दो दो आखो से तो अब तो भाई एकदम तगड़ा लगता है और ब्लेक बेग्राउंड होने के वज़ा से यह एकदम भाई 3D में लगता है यही फ्रेंट्स अगर इसके हमें वाइट बेग्राउंड हो चाहे कोई भी कलेरी खूलरी बेग्राउंड ओ इस वीडियो के अंदर तो यह उतना अच्छा नहीं लगगा अरे 3D में लगका यह 8D वेग्राउंड के वज़ा से 3D में लग रहा है अगर वाईट बेग्राउंड चाहे को यह पीरें तो वो 3D में नहीं लगेगा वो मज़ा नहीं आएगा उतना अभी मैं आपको white background पे भी एक वीडियो चला के दिखाऊंगा ताकि आपको भाई पता चले कि मैं क्यू कह रहा हूँ कि white background के वज़े से 3D में नहीं लगेगा एकदम मस्त एकदम देख सकते हो भाई आप लोग भी बताओ कैसा लग रहा है एकदम है नो जबर जस्त प्रोजेक्ट और आप लोग देखो यह white background चाहे colorful background में यह कैसा लगता है आप लोग देख सकते हो अगर कोई colorful background है तो भाई चाकोर चाकोर बन जाएगा और लगेगा कि भाई हम mobile ही देख रहे हैं चाहें कुछ देख रहे हैं आईसा TV भी देख रहे हैं इसमें कुछ मजा नहीं आने वाला है मजा लेना है तो वीडियो के अ जता सिंपल है बस reflection का खेल है और किसी चीज का नहीं है क्योंकि यह जो मुबाइल है उसका जो reflection है वो इस सीशेव के ऊपर पड़ता है और यह जो सीशा है वो 45 डिगरी पर है इसके कारण यह 3D में लगने लगता है आप लोग भी बना कर देखना मस्त लगता है तो देखा इसका जो concept है वो कित्ता ज़्याद आईजी है तो आप सब लोग इसको बनाओ और 3D hologram का मजा लो तो फ्रेंट्स कैसा लग आप सो को यह हमेरा 3D hologram का concept काफी नया है काफी अच्छा है एकदम अच्छे से वर करता है हर एक चीज भाई 3D में दिखता है बस सर्त यह है कि वो बाई बाई